Friends, this is Dr. Sachin Goswami and I welcome you on our YouTube classes Goswami classes. Students, आज मैं आपके लिए जो ये वीडियो लेकर आया हूँ ये बहुत ही ज़्यादा प्रीशियस है आपके लिए, क्योंकि एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इसमें मैं आपको ये बताने वाला हूँ, अगर आप BA first year, second year या FINAL YEAR के स्टूडेंट्स हैं और आपको मालूम ही होगा कि आपका एग्ज़ाम जो है वो आने वाला है, केवल एक दिन बीच में पड़ा हुआ है और जो नेक्स्ट एग्ज़ाम है, जो नेक्स्ट पेपर है वो भी जल्दी ही आने वाला है। तो इतने कम समय में आप कैसे तैयारी करें, क्या पढ़ें, क्या ना पढ़ें, उसके ऊपर ये वीडियो है, क्योंकि आपके अंदर कंफ्यूजन ज़्यादा है इस बात को लेकर कि सर हमें क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए और किस तरह से तैयारी करें। क्योंकि जो मैंने आपके कमेंट्स देखे, रेस्पॉन्स आपका बहुत अच्छा मिला, मैंने आपकी पूरी तैयारी कराई और उसमें आपका बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मुझे देखने को मिला है। लेकिन कुछ कमेंट्स आए जिसमें आपने ये पूछा कि सर हम तैयारी कैसे करें, स्टोरी तो क्लियर हो गई लेकिन क्वेश्चंस किस बेस पर आएंगे। तो चाहे आप फर्स्ट ईयर में हैं, सेकंड ईयर में हैं, FINAL YEAR में हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप जो भी चैप्टर पढ़ते हैं, चाहे वो शॉर्ट स्टोरी है, चाहे वो नॉवल है, चाहे वो ड्रामा है या कोई ऐसे है, कुछ भी है, उसका सारांश आपको तैयार होना चाहिए, उसकी समरी आपको पता होनी चाहिए। और वो जो स्टोरीज़ हैं, सभी स्टोरीज़, चाहे वो BA first year, second year या FINAL YEAR की हों, कंप्लीट कोर्स मैंने पढ़ाया हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें प्लेलिस्ट भी बनी हुई है। अब बात ये आती है कि ढूंढने में दिक्कत हो जाती है कि एक एक वीडियोस को कहाँ सर्च करें। तो इसके लिए मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि एग्ज़ाम से पहले ज़रा सा भी कन्फ्यूज़न रहे, तो इसलिए मैं आपको ये सलाह देता हूँ कि मेरा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर दूंगा, तो आप वहाँ पर जाइए, आपको बीए फर्स्ट ईयर की सारी वीडियोस प्लेलिस्ट के, एक बीए फर्स्ट ईयर की प्लेलिस्ट के नाम से है, वो मैं री सेंड कर दूंगा, दोबारा से सेंड कर दूंगा ताकि आपको ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। तो वो प्लेलिस्ट पर आप जाएंगे, आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी, एक एक करके छोटी छोटी वीडियो हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो उनको आप देख लीजिए। ऐसे ही बीए सेकेंड ईयर की प्लेलिस्ट है, उसे भी मैं सेंड कर दूंगा, उसकी सारी वीडियोस को आप देख लीजिए। और बीए फाइनल वालों के लिए तो जो मैराथन क्लासेस मैंने बनाई हैं, दो मैराथन क्लासेस, उसमें ही पूरा कोर्स जो है वो कवर किया है, तो आप उन दो मैराथन क्लास को देख लीजिए। अब बात आती है कि क्या-क्या तैयार करें, फिर मैं उसी मुद्दे पर आता हूँ, क्या-क्या एग्जाम के लिए पढ़कर जाएं। सबसे पहले हम बात करेंगे बीए फाइनल की। बीए फाइनल वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनका जो पेपर होगा वो ऑब्जेक्टिव होगा, और ऑब्जेक्टिव यानी कि क्वेश्चन होगा, उसके चार ऑप्शंस होंगे, उनमें से एक चुनना होगा। नेगेटिव मार्किंग का कोई क्राइटेरिया नहीं है। तो आपको जो आपका जो पैटर्न है, पेपर का पैटर्न, वो ऑब्जेक्टिव पैटर्न है। उसमें आपको क्या करना है, जो क्वेश्चंस हैं वो किस तरह के आएंगे। सबसे पहले तो जो भी राइटर्स हैं, यानी कि जो वर्क आप पढ़ रहे हैं, कोई भी वर्क आपके कोर्स में लगा हुआ है, ठीक है, तो उस वर्क के का जो राइटर है जिसने उसे लिखा है उसकी बायोग्राफी सबसे पहले तैयार करें। अब बायोग्राफी में क्या-क्या पढ़ें, जो मैंने बहुत शॉर्ट में, बहुत ब्रीफ में बायोग्राफी अपने टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ में सेंड की हुई है, तो उसे आप पढ़ जाइए, उसे आप तैयार कर लीजिए। बायोग्राफी को आप अच्छी तरह से तैयार कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। सारे राइटर्स की जो बायोग्राफी है वो मैंने वहाँ पर सेंड की हुई है। इसके अलावा जो स्टोरीज़ हैं, स्टोरीज से क्वेश्चंस आते हैं, यानी कि कैरेक्टर दे दिया नेम, पूछ लिया कि किस स्टोरी का कैरेक्टर है, या फिर कोई, कोई घटना मेंशन कर दी उसके बारे में क्वेश्चन पूछ लिया। तो कुल मिलाकर कहानी अगर जो आपको तैयार है तो कहानी से क्वेश्चंस वहाँ पर ज़रूर बनते हैं। और राइटर के क्वेश्चंस कैसे होते हैं, राइटर का बर्थ पूछ सकते हैं, डेथ पूछ सकते हैं, उनको क्या-क्या उनके अचीवमेंट्स रहे वो पूछ सकते हैं, उनकी एजुकेशन पूछी जा सकती है, फैमिली बैकग्राउंड पूछा जा सकता है, और इसके अलावा उनके द्वारा लिखे गए जो फेमस वर्क्स हैं उनके बारे में भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जो राइटर की बायोग्राफी है वो इस तरह से तैयार करें, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हैं, सेकंड ईयर में हैं या FINAL YEAR में हैं, तीनों ईयर्स के लिए मैं कह रहा हूँ। और FINAL YEAR वाले स्टूडेंट्स के लिए पीडीएफ जो है वो हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उस पर मैंने सभी राइटर्स की बायोग्राफी की पीडीएफ डाल दी है। और जिन्होंने नोट्स लिए हुए हैं उनका तो पूरा कवर ही है, उसमें मैंने कराया, लेकिन उनको भी मैं सलाह दूंगा कि जो बायोग्राफी, अ, पीडीएफ में मैंने टेलीग्राम पे डाली है उसको एक्स्ट्रा में तैयार कर लें। इसके साथ साथ अब हम बात करेंगे सेकंड ईयर की। तो सेकंड ईयर में आपको क्या तैयार करना है, क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव पैटर्न नहीं है, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस आने हैं। तो वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस और शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए वही तरीका है राइटर्स का पूछा जा सकता है, तो राइटर्स को आप तैयार करें, ठीक है, उसी तरह से बायोग्राफी। और ये ना, अ, सोचें कि अगर केवल वर्क है तो व-, केवल वर्क से ही क्वेश्चन आएंगे, र-, उसके पोइट, उसके जो राइटर हैं उनसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं और आते ही हैं एग्जाम में, तो उनको भी आपको तैयार करना है। और क्या तैयार करना है, जो अभी मैंने बताया राइटर के बारे में, उनका बर्थ, उनका पेरेंटेज, उनके अचीवमेंट्स, उनके वर्क्स, तो इस तरह से उनको तैयार कीजिए, या फिर कोई भी उनको जो प्राइज़ मिला हो उसके बारे में उसको तैयार करना है। अब ये सेकंड ईयर में आपको वही समरी तैयार करनी है, बीच में से क्वेश्चंस आ सकते हैं, उस तरह से तैयार करना है। और बात करें हम, अ, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में सेम पैटर्न ही है, जैसा आपका फर्स्ट ईयर में पैटर्न है वैसा ही सेकंड ईयर में पैटर्न है, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस का। तो आपको करना क्या है इसके लिए, आप जो समरी तैयार करते हैं, एक क्वेश्चन, एक तरीका और मैं आपको बताता हूँ। सपोज करो कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आ गया, स्टोरी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है ना, कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ जाता है, ये उस समय की बात है जब आपने क्वेश्चन को तैयार नहीं किया है, तो वहां पे क्या ट्रिक लगाएं कि आप अच्छा भी कर दें और आपको नंबर भी मिल जाए और बशर्ते आपको वो क्वेश्चन याद भी नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, समरी तैयार करनी है।
समरी तैयार करके जाइए हर चैप्टर की, और समरी जो आप तैयार करेंगे तो उस समरी को वहां पर मेंशन कर दीजिए, उस समरी को लिख दीजिए उसमें, ठीक है। और उसमें एक दो कोटेशंस, यानी कि जो स्टोरी की लाइंस होती हैं ना, मेन लाइंस, वो कोटेशंस के रूप में जानी जाती हैं, उनको ब्लैक पेन से हाईलाइट कर दीजिए। अगर जो उन्हें भी नहीं कर पाओ तो आपको लग रहा है कि समरी में ये स्पेशल चीज़ आई है, तो उसे ब्लैक पेन से अंडरलाइन जरूर करके आइए, क्योंकि हाईलाइटर का यूज़ करते हैं तो कॉपी में पीछे की तरफ आ जाता है हाईलाइटर। तो बेटर है आप एक स्केल लेकर जाइए, ब्लैक पेन लेकर जाइए और ब्लैक पेन से उसको अंडरलाइन करते हुए चलिए, ठीक है ना। जब आप ऐसा कर देंगे तो आसानी से आप उसको कर पाएंगे। तो ये तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, चाहे ये तरीका आपको लॉन्ग क्वेश्चन में भी काम आने वाला है, ये तरीका आपको शॉर्ट क्वेश्चन में भी काम आने वाला है, और वेरी शॉर्ट तो आपको पता ही है, राइटर से रिलेटेड और स्टोरी से रिलेटेड बीच में कुछ भी पूछा जा सकता है, कोई कैरेक्टर पूछा जा सकता है, कहानी का कोई इवेंट पूछा जा सकता है, कुछ भी इस तरह का पूछा जा सकता है। तो इस तरह से आप तैयारी कीजिए। BA first year, second year और FINAL YEAR के जो स्टूडेंट्स मेरे नोट्स ले चुके हैं उनको पता है कि कितने इजी तरीके से मैंने लिखाया है। बल्कि BA first year second year के इस तरह के नोट्स बनाए हुए हैं कि क्योंकि मॉडल पेपर में क्या होता है, बहुत बहुत सारे क्वेश्चंस दिए होते हैं, हमने क्या कर दिया, उनको शॉर्ट कर दिया, दस क्वेश्चन का एक या दो क्वेश्चंस बना डाले। तो इस तरह से अगर जो आप तैयारी करते हैं तो आपको कम तैयार करना पड़ता है और आसानी से तैयार हो जाता है। देखो, अब तो मैं सलाह नहीं दूंगा आपको इस पेपर के नोट्स लेने की, नेक्स्ट पेपर के जरूर परचेस कर लीजिए, क्योंकि उससे क्या होगा, उससे आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। नोट्स परचेस करने के लिए आप मेरे नंबर nine seven five six zero double five two double five पर कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल जरूरी है जो मटेरियल आपके पास है उससे इस पेपर की तैयारी करें, इसको अच्छी तरह से तैयार करें और जो पैटर्न मैंने आपको बताया है उसको ही आपको फॉलो करना है, उसी को फॉलो करना है। और दोस्तों जो लाइंस है, रॉबर्ट ब्राउनिंग एक पोएट हुए हैं, उन्होंने कहा है I was ever a fighter so one fight more the best and the last. मैं हमेशा से एक योद्धा रहा हूं, एक युद्ध और लड़ूंगा, मेरे जीवन का सर्वश्रेष्ठ और आखिरी युद्ध होगा। अगर इस मोटिवेशनल, अ, स्पिरिट के साथ आप एग्जाम देने जाते हैं तो निश्चित रूप से आप सफलता प्राप्त करेंगे और अच्छे अंक प्राप्त कर पाएंगे। और तैयारी आप करते रहिए, जिस तरह से मैंने बताई है उस तरह से लगे रहिए। पूरा कोर्स मेरे चैनल पर अवेलेबल है, BA first year, second year, final year का। और जब आप लोग एमए में आ जाएंगे तो एमए का भी आपको पूरा सिलेबस मिलेगा। और उसके बाद जब आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी करेंगे तो इसी चैनल पर बने रहना है। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। Thank you very much. Yours doctor Sachin Goswami and best of luck for your examination.